गुद मॉर्निंग स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स आज हम इंग्लिश की बुग का लेसन नमबर फॉर दा लिटल ड्रेड हैंड इसको हम हिंदी में डिस्कस करेंगे एक बार की बात है कि एक छोटी लाल मुर्गी एक खेट में रहती थी एक आलसी कुत्ता, नेंद वाली बिल्ली, शोर करने वाली पीली बत्तक उसके मित्र थे सारे मित्र इकठे रहते थे एक दिन छोटी लाल मुर्गी को मैदान से कुछ गेहूं के दाने मिले तो छोटी लाल मुर्गी को एक आइडिया आया कि वे गेहूं का दाना लगाएगी छोटी लाल मुर्गी ने अपने दोस्तों से पूछा कि इस अनाज को लगाने में मेरी मदद कोन करेगा आलसी कुत्ता भोंका मैं नहीं करूंगा नींद वाली बिली गुर्राई मैं नहीं करूंगी शोर करने वाली पीली बत्तक ने कहां मैं नहीं करूंगी तो छोटी लाल मुर्गी ने कहां मैं कर लोंगी तो लाल छोटी लाल मुर्गी ने सभी बीज खुद बोए जब बीज बड़े होगे तो छोटी लाल मुर्गी ने अपने मित्रों से पूचा कि गेहूं को काटने में मेरी मदद कोन करेगा आलसी कुट्टे ने कहा मैं नहीं करूँगा नींद वाली बिल्ली ने कहा मैं नहीं करूँगी शोर करने वाली पीली बत्तक ने कहा मैं नहीं करूँगी तो छोटी लाल मुर्गी ने कहा मैं कर लूँगी इसलिए छोटी लाल मुर्गी ने खूत दी गेहूン को काटा जब सारी गेहूं कट गई तो छोटी लाल मुर्गी ने अपने मित्रों से पूछा कि गेहूं को चकी में आठा पिसवाने के लिए मेरी मदद कोन करेगा तो आलसी कुट्टे ने कहा मैंने ही करूँगा नीनद वाले बिली ने कहा मैंने ही करूँगी शोर करने वाली पीली बतक ने कहा मैंने ही करूँगी तब लिटल छोटी लाल मुर्गी ने कहा कि मैं कर लूँगी तो चोटी लाल मुर्गी ने चकी से गेहों को खृता और गेहों को आटे में पिस्वाया और आटे की भारी बोरी लेकर खेत वापिस आई ठकी हुई चोटी लाल मुर्गी ने अपने मित्रों से पूछा ब्रैड को बेक करने में मेरी मदद कौन करेगा आलसी कुत्ते ने कहां मैंने ही करूँगा नीनद वाली बिली ने कहां मैंने ही करूँगी शोर करने वाली पीली बतक ने कहां मैंने ही करूँगी तो छोटी लाल मुर्गी ने कहां मैं कर लूँगी इसलिए छोटी लाल मुर्गी ने ब्रैट खुद बेक की जब ब्रेड बेक हो गई, ब्रेड बन गई, तो ठकी हुई छोटी लाल मुर्गी ने अपने मित्रों से कहा कि ब्रेड कौन खाएगा तो आलसी कुटे ने कहा मैं खाऊंगा नेंद वाली बिली ने कहा मैं खाऊंगी शोर करने वाली बिली बतक ने कहा मैं खाऊंगी तो छोटी लाल मुर्गी ने क्या कहा नहीं आप इसे नहीं खा सकते इसे मैं खुद खाऊंगी तो छोटी लाल मुर्गी ने सारी ब्रेड खुद खाई